Corona virus के चलते आपका ध्यान बहुत सारी चीजों पर नहीं जा रहा है। Corona Virus की अपडेट आपको हर जगह मिल जाती होगी, इसीलिए हम आज की वीडियो में कुछ अलग बात करेंगे। नमस्कार, मैं प्रशांत राय हूं, आप Janta Junction देख रहे हैं। 27 मार्च को प्रधानमंत्री मोदी ने एक नए फंड की घोषणा की। फंड का नाम है PM cares fund. इसका फुल फॉर्म है Prime Minister Citizen Assistance and Relief in Emergency Situations Fund. फिलहाल इस फंड को लेकर सोशल मीडिया पर हो हल्ला मचा हुआ है। लोग ये पूछ रहे हैं कि जब पहले से ही प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष था तो ये नए फंड बनाने की जरूरत क्या थी। तमाम तरह के सवाल हैं जो विपक्ष भी जानना चाहता है, आप लोग भी जानना चाहते हैं, और इसमें पक्ष और विपक्ष जैसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि अगर जनता का पैसा कहीं दिया जा रहा है, कहीं जमा हो रहा है, तो उसका उपयोग कहां होगा, कैसे होगा, ये आपके लिए जानना जरूरी है। शुरुआत इतिहास से करेंगे। पहले आप ये जान लीजिए कि प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष कब बना था, क्यों बना था, उसमें बचे पैसों का, उसमें जमा पैसों का क्या होता है। जवाब है कि ये राहत कोष 1948 में पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे, उन्होंने बनाया था। वजह थी लोगों की मदद करना। जो लोग उस वक्त पाकिस्तान बन जाने के कारण परेशान थे, आने जाने के कारण किसी का एक्सीडेंट हो गया था, किसी भी रूप में दिक्कत थी, तो जवाहरलाल नेहरू ने एक ऐसा कोष बनाया जो पब्लिक के द्वारा दिए गए पैसों से चलता है और पब्लिक के ही मदद में खर्च हो जाता है। अब सवाल कि अब तो कोई पाकिस्तान बन नहीं रहा है, तो अब इसका पैसा कहां जाता है? जवाब है कि अब इस पैसे का उपयोग मुख्यतः बाढ़ से पीड़ित लोगों, चक्रवात और भूकंप से पीड़ित लोगों की मदद करने के लिए दिया जाता है। इन सब के अलावा दिल के संबंधित रोग, गुर्दा के संबंधित रोग और कैंसर आदि के उपचार के लिए भी इस कोष से सहायता दी जाती है। इसमें कोई भी दान कर सकता है और दान करने के एवज में, मतलब बदले में, उन लोगों को इनकम टैक्स की छूट भी दी जाती है। इस कोष के मुखिया प्रधानमंत्री होते हैं और सब पैसा प्रधानमंत्री ही पास करते हैं। लेटेस्ट अपडेट ये है कि अभी प्रधानमंत्री राहत कोष में 3800 करोड़ रुपए हैं। अब ये तो हो गया प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष का इतिहास। अब हम ये समझ लेते हैं कि PM cares क्या है। फुल फॉर्म तो मैंने आपको ऊपर बता दिया है। PM cares 27 मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा बनाया गया एक कोष है जो Corona Virus से पीड़ित लोगों के लिए और इसी Corona Virus से संबंधित उपचारों के लिए लगने वाले पैसों का इंतजाम करता है। जानकारी के लिए आप ये भी जान लीजिए कि जो लोग पीएम केयर फंड में दान कर रहे हैं उनको भी इनकम टैक्स में छूट दी जा रही है। अब सवाल कि जब पहले से ही प्रधानमंत्री राहत कोष फंड था तो ये नया बनाने की जरूरत क्यों पड़ी? इसका जवाब यह है कि प्रधानमंत्री राहत कोष में जो पैसे होते हैं वो पैसे अन्य किसी भी रोग के लिए या आपदा के लिए उपयोग किए जा सकते हैं, लेकिन PM CARES के लिए यह कहा जा रहा है कि Corona Virus से संबंधित उपचार के लिए ही या ऐसे ही किसी आपदा के आ जाने पर उसके उपचार के लिए यह पैसा आवंटित किया जाएगा। इस ट्रस्ट में प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री, गृह मंत्री और वित्त मंत्री शामिल हैं। अब तक यही जानकारी दी गई है। यही सवाल कांग्रेस के नेता शशि थरूर ने भी पूछा कि पीएम केयर फंड की जरूरत क्यों पड़ी जब पहले से ही प्रधानमंत्री राहत कोष था। शशि थरूर ने यह भी कहा कि अगर आपको पीएम केयर फंड बनाना ही था तो आप नाम बदल देते। शशि थरूर ने अपने बात का वजन बढ़ाने के लिए यह भी कहा कि PM cares fund का जो पैसा आएगा और खर्च होगा उसमें पारदर्शिता नहीं है, मतलब सरकार हिसाब नहीं दे रही है कि वो कितना पैसा कहां खर्च कर रही है, लेकिन पीएम रिलीफ फंड में हिसाब देना पड़ता है। इतिहासकार रामचंद्र गुहा ने भी सवाल उठाए कि PM CARES सिर्फ प्रचार के लिए ही बनाया गया है। जो आरोप सबसे ज्यादा तुल पकड़ रहा है वो ये कि PM cares fund में जो पैसे आए हैं वो कैसे यूज होंगे और क्या ये सीएजी के ऑडिट के दायरे में आएगा। अभी तक तो लोगों की आशंका यही है कि ये सीएजी की ऑडिट के दायरे में नहीं आएगा और इसी बात को लेकर विरोध हो रहा है। कई आरटीआई के कार्यकर्ताओं ने इसके लिए आरटीआई भी लगाया है और अभी तक उनको जवाब नहीं मिला है। अब अगला सवाल कि अभी तक पीएम केयर में कितने पैसे जमा हुए हैं। देखिए, इसका एग्जैक्ट जवाब तो हमें नहीं मालूम, लेकिन हमें सूत्रों से खबर मिली है कि लगभग 7800 करोड़ रुपए अब तक PM cares fund में जमा हो चुके हैं। जो आंकड़े हमारे पास हैं उस हिसाब से टाटा समूह ने 1500 करोड़ रुपए, रिलायंस ने 500 करोड़ रुपए, पेटीएम ने 500 करोड़ रुपए, वेदांता समूह ने 100 करोड़ रुपए, जिंदल समूह ने 100 करोड़ रुपए, पीएफसी ने 200 करोड़ रुपए, इंफोसिस फाउंडेशन ने 100 करोड़ रुपए, भारती एंटरप्राइजेज ने 100 करोड़ रुपए, लक्ष्मी मित्तल समूह ने 100 करोड़ रुपए, एनएमडीसी ने 150 करोड़ रुपए, भारती एंटरप्राइजेज ने फिर 100 करोड़ रुपए, जेएसपीएल ने 25 करोड़ रुपए, सेल ने 30 करोड़ रुपए और पतंजलि समूह ने 25 करोड़ रुपए PM cares fund को दिए हैं। इसके अलावा कई स्टार्स और आम लोगों ने भी इसमें दान किया है। अब अंतिम में मेरी टिप्पणी, PM cares fund में खूब पैसे आ रहे हैं और ये पैसे Corona Virus से लड़ने के लिए उपयोग किए जाएंगे।
पारदर्शिता हमेशा से भारतीय राजनीति में एक मुद्दा रही है, रहनी भी चाहिए, क्योंकि पैसों का मामला है और सरकारों को चाहिए कि वो हर चीज का ब्यौरा लोगों को दें ताकि उनका विश्वास लोकतंत्र में बना रहे। लेकिन इस पर सरकार की आलोचना करने से पहले उनका जवाब भी सुनना चाहिए। सरकार की तरफ से कहा गया है कि जब कोई भी संकट आता है, चाहे वो किसी भी प्रकार का संकट हो, तो जल्द से जल्द कार्रवाई की जरूरत होती है। राहत कार्यों को तेजी से करना होता है और इसके लिए एक ऐसे फंड की आवश्यकता थी जिसमें कानूनी दाव पेच की जरूरत ना पड़े। खबरें ये भी चल रही हैं कि भाजपा के नेताओं ने यह भी कहा है कि जो पैसे राष्ट्रीय आपदा कोष में हैं वो हर तरह की आपदा के लिए हैं, लेकिन ये फंड सिर्फ कोरोना के लिए बनाया गया है। कुछ ब्यूरोक्रेट्स का कहना यह है कि नरेंद्र मोदी ने अपने नाम का प्रयोग करके यह फंड बनाया है, क्योंकि नरेंद्र मोदी की पॉपुलैरिटी भारत में ज्यादा है। उनकी बातों को लोग सुनते हैं और अपने आप से कनेक्ट करने के लिए और ज्यादा से ज्यादा पैसा इकट्ठा करने के लिए पीएम मोदी ने ऐसा किया है। मैं भी कुछ हद तक इस बात को मानता हूं, क्योंकि नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता वाकई में है और जिस पैसे से लोगों का भला होना है उससे मोदी का तो कोई निजी स्वार्थ नहीं दिखता है। हालांकि ये सवाल भी मैं नहीं भूलूंगा कि लोगों तक ये ब्यौरा पहुंचना चाहिए कि कितना पैसा कहां खर्च हुआ, कितना किसको दिया गया और कितना पैसा बचा। लेकिन फिलहाल हमें इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि कोरोना से लड़ने के लिए हम कैसे भी सहयोग करें, सरकार का साथ दें, ये हिसाब किताब और ब्यौरा बाद में भी हो सकता है। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी? हमने पीएम केयर फंड के बारे में बताया और प्रधानमंत्री राहत राहत कोष जो फंड है उसके बारे में बताया। कमेंट कमेंट करके जरूर बताइएगा और आपकी भी कोई सवाल हो सरकार से तो कमेंट में लिख दीजिएगा। किसी और जानकारी की तलब हो तो हमारे कमेंट में लिखिएगा, हम उस पर वीडियो बनाएंगे और आप तक जरूर पहुंचाएंगे। आप Janta Junction देख रहे थे, मैं प्रशांत राय हूं, बहुत धन्यवाद।